राम आयेंगे तो आगना सजाऊंगी, दीप जला के दिवाली मैं मनाऊंगी, राम आएंगे आएंगे राम आएंगे। दिलवा के हमरा तू चोर लागेला, जैसन सोचले रहनी ओहू से बिजोड़ लागेला।
राम आएंगे तो दीप जलाएंगे, अ, अंगना सजाएंगे। एक दिवाली में छठ के टाइम में आप लोग गाना सुने होंगे, बहुत काफी वायरल हुआ था, बहुत ही सुंदर। यही घर है, घर पे पहुंचे भैया, घर थोड़ा दिखा दीजिए, यहाँ पे क्या लोकेशन है, किस तरीके से घर है। मैं शुरुआती दौर से ही दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ, कर रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं हमारे साथ दो दो डॉग है, एक एक डॉग और यहाँ पे है, एक डॉग यहाँ पे भी है। बहुत सुंदर डॉग भी है और स्वाति जी हमारे साथ मौजूद है, यहाँ देख सकती है। कैसी है? सबसे पहले स्वागत है गंगा न्यूज में।
बहुत अच्छी हूँ, थोड़ा मेरा घर रिनोवेट हो जाता फिर दिखा देते, अभी तो घर बन रहा है मेरा।
अच्छा कोई बात नहीं है, बनने दीजिए। चलिए ऊपर चलते हैं, थोड़ा ऊपर भी दिखा दीजिए।
जी।
डॉ-, डॉग से तो हमको डर लगता है स्वाति जी, हैं?
कुछ नहीं करेगा, उसको बच्चा समझिए, डॉग नहीं।
कुछ नहीं बोलेगा।
कुछ नहीं, उसको बच्चा बच्चा समझिए, डॉग नहीं समझिए।
हाँ, बच्चा है।
चल बेटा चल, देखो मैं जहाँ जाऊंगी वहां जाएगा। बर्फी का बर्फी का बर्फी बर्फी बर्फी
हाँ, नाम क्या है स्वाति जी? बर्फी।
मिठी।
तो ये देख सकते हैं यहाँ पे किस तरीके से अभी घर बन रहा है। अभी, ए, स-, अभी मतलब बहुत अच्छा तरीके से बना रहे हैं आप लोग, डिजाइन उजाइन बहुत अच्छा है स्वाति जी।
जी अभी घर बन रहा है और पिछले सात आठ महीने से बन रहा है, अभी और काम है तो घर बन जाएगा तो फिर एक बार और दिखा दीजिएगा।
हाँ, हाँ, हाँ। बि-, बि-, बिल्कुल दिखाएंगे, हम हमेशा दिखाएंगे।
<laughs>
आपके गाने जो है ना, हमको बहुत अच्छा लगता है और दिल को छूने वाले इनके गाने हैं, जो कि अ, गाना ऐसा गाई है कि मतलब खूब ब्लास्ट हुआ, लोगों को खूब पसंद पड़ा। वो वाला गाना कैसे है, थोड़ा गा के दर्शकों हमारे सुना।
जी। राम आयेंगे तो आगना सजाऊंगी, दीप जला के दिवाली मैं मनाऊंगी, ओ मेरे जन्मों के सारे पाप मिट जाएंगे, राम आएंगे, राम आएंगे आएंगे राम आएंगे। Thank you.
बहुत सुंदर गाना है, आप लोग सुने होंगे ये गाने को। कितना मिलियन बजा है अभी तक ये?
अभी तक तीन करोड़ लोगों ने सुना है इसको।
तीन करोड़।
यूट्यूब पे तीन करोड़ लोगों ने सुना है और इंस्टाग्राम पे टू मिलियन लोगों ने इस पे रील बनाया है।
हाँ। कोई बाकी नहीं होगा इस गाने को आप लोग सुने। ये दिवा, दिवाली का टाइम में ना रिलीज हुआ था।
दिवाली के एक महीने पहले ही हुआ था ये।
हाँ,
दिवाली के लिए एक्चुअली गाना नहीं था, मैंने तो बस ऐसे ही गा के इसको डाल दिया था।
हाँ।
हाँ, दिवाली के उपलक्ष्य पे नहीं था, लेकिन ये भाग्य की बात है कि अगले मंथ दिवाली आ गई।
क्या आप सो, सोचे थे कि इतना मतलब ब्लास्ट करेगा ये गाना लोगों को पसंद पड़ेगा?
कभी नहीं, कोई बना, गाना बनाने से पहले मैं उसको बहुत ज़्यादा वायरल और बहुत ज़्यादा उसको वो करने के बारे में नहीं सोचती मैं सोचती हूँ इस गाने में बेस्ट करना है, क्योंकि जिसके कान में जाए वो अच्छा जाए।
हम्म, हम्म, हम्म,
बस काम काम के, काम का बेस्ट देने का होता है। वायरल वायरल तो ये सब नहीं सोचती हूँ। आपके और सबके ख्याल के लिए बता दूँ कि मैंने तीन चार महीने पहले एक भोजपुरी का चैनल शुरू किया है।
हम्म।
आप वो गाना सुनिएगा, आपको मेरा ख्याल पता चल जाएगा उस चैनल।
मैं सुनता हूँ गाने आपके, मैं फ़ैन हूँ। जब मैं हम तो हर कलाकार से जुड़े हैं, बहुत सारे कलाकार का गाना सुनते रहते हैं, लेकिन स्वाति जी का जो गाना है ना, जो कि दिल को छू लेता है, वो गाने हैं। आप लोग कमेंट करके बताते रहिएगा और सवाल मैं करने वाला हूँ। अच्छा स्वाति जी कौन कौन सा गाना ब्लास्ट ब्लास्ट बजा एक दो और सुनाइए।
अंदर चलें क्या? हाँ आ जाइए।
हाँ चलिए कोई बात नहीं। स्वाति जी का घर भी देख लीजिए, सब नया नया बन रहा है, एकदम अच्छी तरीके से बन रहा है और एक बार कंप्लीट होगा तो फिर हम लोग आएँगे दिखाने। हाँ।
अभी तो सारे फर्नीचर्स, इंटीरियर सब बाकी है। जी, Let's sit.
हाँ बिल्कुल सब बाकी है। हाँ तो सुना दीजिए वही प्यारा सा।
हाँ। एक गाना मेरा इंस्टाग्राम पे बहुत वायरल चल रहा है।
हाँ,
हाँ, तोहरे में बसी राजा हमारो परनवा हो, रात दिन रहे बस तोहरे धियनवा, ओ मन झूमे नाचे गावे जब तोहरा के पावे, बड़ा नीक लागे राजा तोहरा संगवा हो, कबहू ना हाथ छूटे हमरा सजन से, साथ रहे उनके हर जन्मवा हो।
कितना बजा था ये गाना?
आ, इस गाने पे अभी तक यूट्यूब पे छियासी लाख, छियासी लाख नहीं, आप इसको आप समझ जाइए कि मेरे ख्याल से भी नब्बे पार कर गया होगा, इतना बजा है। और इंस्टाग्राम पे तो इस पे लाखों लोगों ने रील बनाया है, पाँच लाख से ज़्यादा लोगों ने रील बनाया है।
और कौन कौन से गाने आपके सबसे ज़्यादा हिट हुए?
जी अभी मैंने यहाँ आने के बाद जब मैं छपरा आई थी छठ में, उसके बाद फिर मुंबई गई थी, फिर छपरा आ गई, तो उस दौरान मैंने गाना किया था।
हम्म, हम्म, हम्म,
गाने का बोल था दिलवा के चोर, मेरा गाना लिखा हुआ है वो।
हम्म। अपने से लिखती भी हैं?
हाँ, ये गाना भी मेरा ही लिखा हुआ था जिसमें एडिशनल लिरिक्स हैं।
हाँ,
मैं गाना खुद से लिखती भी हूँ, जो मैं गाने गाती हूँ वो खुद से लिखती हूँ।
जी।
तो अभी वो इंस्टाग्राम पे वायरल चल रहा है और उसमें पाँच दिन में बारह मिलियन व्यू चले गए थे।
हम्म वाह हाँ।
हाँ। ओ सजना दिलवा के हमरा तू चोर लागेला, सजना दिलवा के हमरा तू चोर लागेला, जैसन सोचले रहनी ओहू से बिजोड़ लागेला, जैसन सोचले रहनी ओहू से बिजोड़ लागेला।
छपरा से है भोजपुरी प्योर भोजपुरी बोला जाता है। तो हम अब आप बम्बई में ही क्यों रहती है या हमारे भोजपुरी में क्यों नहीं रहती है?
जी एक्चुअली सबका अपना-अपना काम करने का कम्फर्ट ज़ोन होता है।
हम्म,
अब मेरा स्टूडियो है मुंबई में, मेरी मेरे काम आसानी से हो जाता है वहाँ से और कहीं न कहीं मुंबई में एक अच्छी लाइफ़ भी you know मिल जाती है।
अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म,
मैंने खुद से ही क्रिएट की है बट की है।
हम्म,
तो इसलिए वहाँ पे रह रही हूँ। ऐसा नहीं है कि बिहार में रहने से मुझे कोई प्रॉब्लम है, मुझे मौका मिले तो मैं यहीं रह जाऊँगी, लेकिन एक काम होता है, प्रोफ़ेशन होता है, अपने-अपने कम्फर्ट ज़ोन होता है, तो वो मुंबई है मेरे लिए।
हम्म, हम्म। अच्छा पढ़ाई लिखाई मतलब अ, शुरू से कैसे की, कैसे गायकी में मतलब इन की आप?
जी, गायकी में तो मैंने अभी से 5 8 साल पहले किया था, जब मैंने सीखना शुरू किया था, बहुत ही बेसिक से सीखना शुरू किया था।
हम्म,
उसके बाद मैं बनारस गई, वहाँ से मैंने क्लासिकल म्यूज़िक से बीएचयू से मैंने ग्रेजुएशन किया, फिर मुंबई से मास्टर्स किया।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो ऑफ़िशियली मैं सीख रही हूँ पिछले 8 सालों से, मैंने मास्टर्स कर लिया है, यूट्यूब 5 सालों से कर रही हूँ।
हम्म, हम्म,
और था कि बचपन से ही था कि म्यूज़िक ही करना है।
हम्म,
जब इंसान को समझ नहीं होता है कि वो क्या करेगा ज़िंदगी में, तो मेरे दिमाग में था कि मुझे गाना ही गाना है।
हम्म, हम्म।
हाँ।
अच्छा कब से गा गा रही हैं, कुछ ख्याल है आपको कितने साल का उम्र होगा तब लगा कि हमको गाना गाना चाहिए?
जहाँ तक मुझे मेरी फैमिली से पता चलता है, मैं तो बचपन से ही ने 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 करके जो गुनगुनाते हैं बच्चे, तब से गुनगुना ही रही हूँ।
अच्छा।
और जब मैं छोटी थी तो उस समय गाने आते थे, ये वाले, ओए राजू प्यार मत करियो, ये सारे गाने।
हम्म, हम्म, थोड़ा गा दीजिए, अच्छा लगेगा।
<laughs>
आपके गाने जो है ना हमको तो बहुत अच्छा लगता है, गाइए।
अ, गाना बोला याद तो ओए राजू प्यार ना करियो करियो दिल टूट जाता है, ये सारे गाने थे।
ओए राजू।
ऊपर से याई रे याई रे जोर लगा, वो सब बजता था यहाँ पे मेरे घर में टेप वो था, साउंड सिस्टम था, उसमें बजता था।
अ, तो आप गुनगुनाती थी?
हाँ, गुनगुनाती थी और कहती थी कि मतलब ऐसे उर्मिला को देख के बोलती थी कि मुझे यही बनना है, यही ब-, मुझे नहीं पता था उस समय कि सिंग प्लेबैक सिंगर अलग होते हैं, एक्ट्रेस अलग, मुझे लगता है जो एक्ट्रेस होती है वही गाती थी, तो मैं बोलती थी यही बनूंगी, यही बनूंगी।
हम्म, मैं गायक बनूंगी, वही गाती है।
तो इसी हिसाब से बचपन से फैशन में भी खूब रहती थी कि यही बनना है।
हम्म, हम्म।
फिर बाद में पता चला कि प्लेबैक सिंगिंग क्या होती है, एक्ट्रेस क्या होता है, लेकिन सिंगिंग बचपन से करती हूँ।
अच्छा हीरोइन बनने का मौका मिलेगा तो क्या बनेंगी? बहुत खूबसूरत है आप, हीरोइन भी बन सकती है अगर ऑफर कोई पिक्चर वाले देते हैं तो क्या जाएंगे?
नहीं, नहीं, गान गायकी मेरी जान है, गायकी में ही रहना है मुझे ज़रूर।
नहीं जाएंगे। तो मतलब गायकी के साथ में अगर हीरोइन का भी ऑफर मिलेगा तो क्या होगा?
नहीं, नहीं, बिल्कुल नहीं, एक्ट्रेस नहीं बनना है मुझे।
बहुत सारे लोग का तो सपना रहता है कि मैं हीरोइन भी बन जाऊं।
होता है, हाँ होता है, वो एक अंदर से आवाज़ आनी चाहिए ना कि मुझे एक्ट भी करना है, मुझे गाना के साथ एक्ट भी करना है।
हम्म,
मेरे अंदर से कोई ऐसी आवाज़ नहीं, मुझे गाने से इतना प्यार मिल रहा है ना लोगों से कि मुझे किसी और प्रोफेशन की ज़रूरत ही नहीं है।
हम्म, हम्म। अच्छा भोजपुरी आपको गाने अच्छा लगता है गाना की हिंदी गाने अच्छे लगते हैं?
चॉइस की बात करो करोगे आप तो अगर हिंदी मैं बोलूँगी, क्योंकि बचपन से हिंदी सुनती आई हूँ।
हम्म, हम्म,
लेकिन अब जबकि भोजपुरी में प्रियंका सिंह जी मुझे बहुत अच्छी लगती हैं, उनके गाने मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, तो अब भोजपुरी भी अच्छा लगने लगा है।
जी। हम्म। अच्छा पवन जी और खेसारी जी अ, के साथ में कब आपका गाना वाना आएगा?
अरे बाप रे, वो बहुत बड़े लोग हैं, उन लोगों के साथ गाना आना तो अ, थोड़ा अ, मुश्किल है, पर ठीक है, वो भी अपना काम कर रहे हैं, हम भी अपना काम कर रहे हैं, तो
अच्छा ऑफ़र आता है तो क्या कहेंगी, गाएँगी साथ में?
अ, ऑफ़र आता है तो।
हुँ।
हाँ, डिपेंड करता है कि गाना कैसा है।
हुँ।
अच्छा गाना होगा तो गाऊँगी, वो लोग उन लोगों के पास भी अच्छी ऑडियंस है और कहीं न कहीं मेरे पास भी उनके हाफ़ की भी हाफ़ है लेकिन मेरे पास भी ऑडियंस है।
हुँ। हुँ। हुँ।
तो अच्छा गाना होता है, उसका अच्छा पिक्चराइज़ेशन होता है, अच्छे वीडियो बनते हैं, अच्छे कलाकार होते हैं, ज़रूर करूँगी काम।
तो पवन जी तो और खेसारी बोल बोलते हैं लोग कि भोजपुरी में बस यही अंत है। अगर उनके साथ गाना गा लिए तो बस भोजपुरी का मतलब आप सब चीज़ पा लिए।
अ, मेबी हो सकता है। <laughs> वो लोग मैंने जैसे बोला कि वो लोग बहुत बड़े लोग हैं।
हुँ। हुँ।
अ, उनके पास बहुत बड़ी ऑडियंस है, तो अगर ये बात वो बोल रहे हैं तो मेबी कुछ कहीं न कहीं सोच समझ के बोल रहे होंगे।
हुँ। हुँ।
जी।
तो ऑफ़र आता है तो गाना मतलब होगा निश्चित?
गाना अच्छा होना चाहिए।
हाँ।
गाना मेरे टेस्ट का होना चाहिए तो ज़रूर गाऊँगी मैं।